आप देख रहे हैं वोईस ओफ इंडिया खबर उत्रप्रदेश की फतेपुर से जहां पिछले दिनों जमीन के विवात के चलते एक व्यक्ति की हत्या के बाद इलाके में जम कर हिंसा हुई प्रशाशन ने तुरंद कारवाही करते हुए पेडित परिवार को 20 लाग का मुआफ़ा और चश्म डीट के ब्यानों के अधार पर हत्यारे को पकड़ कर जेल भेज दिया मगर आज एक बार फिर हत्या के दोशी कहे जाने वाले परिवार का कहना है जिस दिन हत्या की वारदात हुई थी उस वक्त वो घर में अपने परिवार के साथ था पुलिस मामले की जाच में जुड गई है आईए सुनते हैं अरोपी कहे जाने वाले परिवार को निए त्यूं कोई सुनमाई नहीं भी ऐख करा झाए हम लोग से मिल सुनमा जाए गाल जाएगा जाची जाएगी तव यूगी मुकमंतरी से मांगए थिए कि हमाये हम को इन्साफ चाहिए हमा हां राध मी बेकुसूर ए दुन्या के उनको बीमारी लगीये और यह जब जस्ती का आरोव इत्थोपे गये हैं इसके थोप हग का इंसाब चाहिए हमाई चोटे चोटे बच्चे उनके हग का इंसाब चाहिए कि अमाई आगे पीछे कोई भी हमको बस हग चाहिए न्याय चाहिए अगर हमारा आदमी दोसी है तो इसको बिल्कुल दोसी ठहरा ठहराया चाहिए अगर दोसी नहीं है तो आप उनको एकदम परिशान मत करिए हम लोग सब शादी में जा रहे थे पूरी तैयारी यहां लोगों की पांच मेजे से चल रही थी हम लोगों को पता हुआ ही था बस यहां से तैयारी हो रही थी नीचे हमारी गारी ती दून मों किसके सादी जा रहे थैं किसारी की शादी दी चौरी लेने जा रहे है किस तारी को किस माबले पास निकले मेरी गाड़ी आगे थी निकल गया तो मैं पूछा कहा हो इन पीछे आ रहा है उसके बाद मैं निकल गया मैं पहुच रहा था सरसोल के पास मेरे भाई का फूनाया कि या रहा है इसा यह अपना चवडगरा बिर्ज के नीचे में इसको फोर्स ने घेर सच्चाई क्या है ये जाच का मिशे है अगर पुलिस ने लापरवाही से कारवाही की तो ये पुलिस की पतिष्टा पर एक प्रश्च्च चिन है ये ती फतेपुर से इर्फान काजमे की रिपोर्ट आप देखते रहें वाइस अफ इंडिया